जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं class 12th का इतिहास का पेपर, जो कि रिवीजन पेपर कल होने वाला है। इस पेपर के सॉल्यूशंस हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। ये पेपर कुल मिलाकर के 80 नंबर का होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा देर न करते हुए पेपर्स के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, मिट्टी से बने हल्के प्रतिरूप मिले हैं। चार ऑप्शन आपके सामने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कालीबंगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। किस पे आपको टिक लगाना है? कालीबंगा। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है फ्रेंड, इस पर आपको टिक लगाना है, राइट आंसर है, विशेषकर ध्यान रखना। इसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो प्रयाग प्रशस्ति थी, इसकी रचना की थी हरिषेण ने। किसने की थी? हरिषेण ने। तो भी इसका भी ऑप्शन नंबर क्या तीसरा सही है। इसका चौथा क्वेश्चन है, रेशम के बुनकरों की एक श्रेणी का वर्णन मिलता है, किसमें मिलता है? मध्य प्रदेश के मंदसौर में मिलता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, इस पे आपको टिक लगाना है, मध्य प्रदेश के मंदसौर में। चलिए फ्रेंड, पांचवा क्वेश्चन है, बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो महात्मा बुद्ध थे, सभी को पता होगा, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, जो कि बहुत ही प्यारा नाम था। तो फ्रेंड ये थे एक एक नंबर के पांच क्वेश्चन जिनको हमने सॉल्व किया। पांच नंबर यहाँ से आपको लेकर के आने हैं। इसके बाद स्टार्ट होता है क्वेश्चन नंबर टू, जो कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है आपको। पहला क्वेश्चन है, बाट सामान्यतः नामक पत्थर से बनाए जाते हैं। तो बाट होते हैं वो सामान्यतः चर्ट नामक पत्थर से बनाए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? चर्ट। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर टू, अभिलेखों के अध्ययन को कहते हैं। तो अभिलेखों का अध्ययन होता है उसको हम एपिग्राफी कहते हैं। क्या कहते हैं? एपिग्राफी। तो ये हो गया इसका राइट आंसर। इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है फ्रेंड, तीसरे क्वेश्चन का आंसर मेरे को नहीं पता है, अगर आपको पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। चौथा क्वेश्चन है, कैलाशनाथ मंदिर में है। तो कैलाशनाथ मंदिर कहाँ पर है? कैलाशनाथ मंदिर कांचीपुरम में है। कहाँ पर? कांचीपुरम। इसका राइट आंसर आपको इस तरीके से लिखना है। फ्रेंड पांचवा क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? ये तो आप सभी को पता होगा, बहुत सारे छात्र घूमने भी जाते हैं, अजमेर में। राजस्थान के अजमेर में शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह बनी हुई है, जो कि काफ़ी फेमस है। देश विदेश के विजिटर भी वहाँ पर घूमने के लिए आते जाते रहते हैं।
इसके बाद देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, पाँच नंबर का क्वेश्चन है, सही जोड़ी मिलानी है जो कि हर किसी पेपर में पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए पहली सही जोड़ी किस तरीके से रहेगी। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो विजयनगर साम्राज्य था, इसकी स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी। तो इसको आपको किससे मिलाना है? ऑप्शन नंबर बी से, इस तरीके से। उसके बाद देखिए हर्षचरित था, इनका संबंध किससे था? हर्षचरित का संबंध बाणभट्ट से था, तो इसको हम ऑप्शन नंबर ए से मिला देंगे। चलिए मैं दोबारा से मिला करके यहाँ पर सही से दिखाता हूँ। ये मिल जाएगा इससे और हर्षचरित मिल जाएगा बाणभट्ट से। इसके बाद बंगाल एसोसिए एशियाटिक सोसाइटी का गठन हुआ था, ये कब हुआ था? तो ये फ्रेंड्स सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। तो डायरेक्ट इसके सामने ही आपको टिक लगाना है। चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण कब हुआ था? तो इसका राज्यारोहण भी तीन सौ इक्कीस ईस्वी हुआ था, तो ये भी डायरेक्ट इसके सामने लगाना है। और मृच्छकटिकम ये क्या है? ये शूद्रक थे, तो इसके सामने ही आपको टिक लगा देना है। तो इस तरीके से ये होगी सही जोड़ी, जिनमें तीन तो डायरेक्ट उनके सामने सीधे आंसर दिए हुए हैं, दो थोड़ा तिरछे हैं। तो इस तरीके से पाँच नंबर यहाँ से आप कंफर्म कर सकते हो। इसके बाद देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि एक एक शब्द शब्द में आपको आंसर लिखना है। फ्रेंड देखिए यहाँ पर आपको क्या गलती नहीं करनी है। क्वेश्चन में पूछा गया है एक शब्द या वाक्य में उत्तर दीजिए, तो आपको यहाँ पर पंद्रह शब्द से बीस शब्द लिखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन में एक शब्द पूछा गया है तो एक शब्द में ही आंसर को ख़त्म कर दिए, दैट्स ऑल, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। फ्रेंड वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे जब भी हम वीडियो डालेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, मुहरों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो मुहरों के साक्ष्य मिले थे वो सिंधु से मिले थे। कहाँ से? सिंधु। तो इसमें इसका आंसर आपको सिर्फ इतना लिख देना, इससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिंधु लिख देना, पूरा नंबर मिल जाएगा आपको। अग्रहार किस प्रकार का भूभाग था? तो अग्रहार था, तो अग्रहार के सभी निवासी कैसे हुआ करते थे? ब्राह्मण हुआ करते थे। इसमें आपको क्या आंसर लिखना है? अग्रहार के सभी निवासी ब्राह्मण हुआ करते थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड क्वेश्चन नंबर तीसरा है, महाभारत का युद्ध किसके मध्य हुआ था? सभी को पता होगा, जितने भी हिंदू धर्म के लोग हैं उनको तो अक्सर पता ही होगा। महाभारत का युद्ध हुआ था वो कौरवों और पांडवों के बीच में हुआ था। किस किस के बीच में हुआ था? कौरवों और पांडवों के बीच में। उसका चौथा प्रश्न है यहाँ पर, अलवार कौन थे? अलवार थे ये तमिल के बहुत बड़े कवि थे, यानी यहाँ पर हम लिख सकते हैं इनका आंसर इस तरीके से, अलवार तमिल कवि एवं संत थे। कौन थे? अलवार तमिल कवि एवं संत थे। तो ये हो गया इसका राइट आंसर।
चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, हम्पी नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो हम्पी नगर है वो तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ पर तुंगभद्रा आपको किस तरीके से लिखना है, इस तरीके से तुंगभद्रा। हम्पी नगर है ये तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। तो फ्रेंड यहाँ पर जितने भी ओटी थे उन सभी को हमने सॉल्व कर लिया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, मोहनजोदड़ो की विशेषताएं आपको बतानी है, महाभारत का समालोचनात्मक संस्कृत का वर्णन करना है। देखिए ये क्वेश्चन हैं कुछ दो दो तीन तीन नंबर के क्वेश्चन हैं, तो इनमें आपको थोड़ा लिखने की ज़रूरत पड़ेगी। भक्ति आंदोलन का क्या अर्थ है, श्रेणी किसे कहते हैं, या विजयनगर की जल आवश्यकताओं को किस प्रकार पूरा किया गया। इसके बाद देखिए फ्रेंड नौवां क्वेश्चन में पूछा गया है, विवाह के प्रकारों का वर्णन करो। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के कारण बताइए, जो मंगल पांडे वाला कांड हुआ था, इसको आप इसमें लिख सकते हो। काफ़ी यानी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जैन धर्म की महत्वपूर्ण शिक्षाओं पर प्रकाश डालिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह में पूछा गया है, महाजनपदों की प्रमुख विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। सबसे बेस्ट बात क्या है यहाँ पर फ्रेंड, देखिए आपके पास ऑप्शन दिया गया है, अगर आप पर एक क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप उसके बदले में दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। mp board की ये सबसे बड़ी खासियत है और किसी बोर्ड में इस तरीके से चॉइस नहीं मिलती है। तो फ्रेंड ये आपके लिए सबसे बेस्ट है, mp board का फ़ायदा उठाइए। और यहाँ पर ओपन बुक पद्धति का आप आधार पर पेपर हो रहे हैं, ये आपके लिए और सबसे बेस्ट है। बीस नंबर आपके कंफर्म हो जाएंगे यहाँ से। इसका देखिए फ्रेंड आप पूरे पेपर को देख ही सकते हो। तो फ्रेंड आप इस पूरे पेपर को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पर जाकर के डाउनलोड कर लेना। और ये बीस नंबर को बिल्कुल भी मत छोड़ना, क्योंकि इसके बीस नंबर आपके एग्जाम में, फाइनल एग्जाम में जोड़े जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।